नमस्कार दोस्तों, आप सभी का साइन REPAIR में स्वागत है। ये वीडियो होने वाली है instant geyser की wiring के ऊपर। तो सबसे पहले मैं आपको इन वायर के कलर कोड के बारे में बता देता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये हमारी ग्रीन वायर, ये हमारी earthing की वायर होती है, और ये हमारी रेड वायर है, ये हमारे फेस की वायर है, और ये वाली जो ब्लैक वायर है ये हमारी neutral की वायर है। इन वायर्स को कनेक्ट करने से पहले आप जो इसे geyser के ऊपर सिक्योर कर लें। सबसे पहले हम earthing की वायर को कनेक्ट करेंगे। इसे आप geyser की किसी भी बॉडी के nut bolt के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, चाहे तो आप thermostat में इस तरह से लगा करके भी इसे अटैच कर सकते हैं। ये भी यहाँ पे आपकी जो geyser की बॉडी है उसके साथ अटैच हो जाएगा। Then इसका जो यहाँ पे neutral है, इसे हम geyser का जो एलिमेंट है उसके किसी एक पॉइंट पे जोड़ देंगे। Then उसके बाद में जो हमारा फेस की वायर है वो हम thermostat में लगाएंगे। अगर आपके केस में दो thermostat हैं तो जो मैनुअल रीसेट होता है जिसमें यहाँ पे एक स्विच ऐसा लगा होगा, तो उसे आपको पहले लगाना है, उसके बाद में आपका जो ये ऑटोमेटिक है उसको लगाना है। और इसके बाद इसमें फेस वायर को लगा के के बाद में एक और वायर आपको पीस लेना है और इसे दूसरी तरफ से लगाना है। Then इस एंड को जो है वो हमें जो हमारा geyser एलिमेंट है उसके दूसरे पॉइंट पे लगा देना है। ये तो हमारी जो geyser की wiring है जिससे हमारा जो geyser का एलिमेंट है वो चलेगा और ये heating स्टार्ट कर देगा, वो हो गई। अब इसके बाद में जो वो आती है हमारी ये जो LED बल्ब्स हैं इनकी, तो एक LED जो बल्ब है वो तो हमारा तब जलता है जब हमारी heating स्टार्ट होती है। तो इसे जो हम अपनी जो geyser एलिमेंट है इसके ऊपर लगाएंगे, एक एंड जो इसका हमारा एक पॉइंट पे लग जाएगा और दूसरा एंड दूसरे पॉइंट पे लग जाएगा। यहाँ से इसको फेस मिलेगा और यहाँ से इसको जो है वो neutral मिल जाएगा।
इसके बाद में हमें दूसरे एलईडी बल्ब का जो कनेक्शन है वो करना है। इसे करने के लिए दो तरीके हैं। एक तो आप अपने जो ये हमारा thermostat है, इसके एक पॉइंट पे लगा दें और दूसरे पॉइंट पे लगा दें, या इसको जो है वो thermostat के ही जो हमारा यहाँ पे फेस आ रहा है इस पॉइंट पे लगा के जो इसे ग्राउंड जो वो इस पॉइंट से दें। अगर मान लीजिए कि आप इस इस तरह से इसे करते हैं, यहाँ पे दोनों जो thermostat के एंड पे आप लगाते हैं, तो ऐसे में क्या होगा कि जब आपका geyser ON है, जब इसकी heating चालू है, तो आपका जो ग्रीन वाला एलईडी बल्ब है वो जलेगा और जो ये वाला बल्ब है आपका जो रेड में होगा वो ऑफ होगा। और जैसे ही आपकी heating बंद हो जाएगी तो आपका जो ये वाला रेड वाला एलईडी बल्ब है ये जलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि ये पॉइंट जो है वो बाद में ग्राउंड बन जाएगा। और अगर आप इसे यहाँ पे इस तरह से ग्राउंड दे के और यहाँ से फेस देते हैं तो आपका जो ये रेड वाला एलईडी बल्ब है ये जलता ही रहेगा, चाहे आपकी heating ON हो चाहे ऑफ हो। तो मैं तो रिकमेंड करूँगा कि आपके जैसे कंपनी से फिटेड आया हुआ है उसी तरह से आप इसे फिट करें, क्योंकि ज़्यादातर जो भी instant geyser होते हैं उनमें ये आपका जो है वो thermostat के शुरुआत में और एंड में लगता है। तो इसी तरह से मैं इसे लगाने वाला हूँ। तो आप भी अपनी geyser की जो wiring है वो इस तरह से कर सकते हैं। और अभी मैं इस geyser को पूरी तरह से कंप्लीट जो इसकी पैकिंग करके इसे जो इंस्टॉल करके आपको दोनों एलईडी बल्ब्स जो हैं वो जलते हुए दिखाऊंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और ऐसी ही आगे आने वाली वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।